हेलो दोस्तों, हमारे चैनल VS online tips में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। छत्तीसगढ़ पीएससी द्वारा आयोजित प्यून भर्ती परीक्षा आज संपन्न हो गई है। आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं कि प्यून भर्ती परीक्षा का कटऑफ कितना जाने वाला है। इसके साथ ही दोस्तों एक बड़ा जो है संशय का विषय यह था कि इस एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग था या नहीं, यह छात्र काफ़ी कंफ्यूजन में थे और दोस्तों यहाँ पर जो है कहीं भी मेंशन नहीं था कि नेगेटिव मार्किंग है। तो दोस्तों इस बारे में हम पूरा प्रूफ आपके साथ देने वाले हैं कि नेगेटिव मार्किंग था या नहीं। दोस्तों प्यून की प्री एग्जाम होने के बाद आपका जो है आगे का एग्जाम कैसा होगा और दोस्तों किस बेसिस पे सिलेक्शन होगा, पूरा डिटेल इन्फॉर्मेशन इस चैनल पे आपको मिल जाएगी। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर लें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों छत्तीसगढ़ पीएससी द्वारा प्यून भर्ती परीक्षा यहाँ पर आज संपन्न कराई गई है, जिसमें यहाँ पर क्वेश्चन का लेवल काफी इजी पूछा गया था, क्योंकि दोस्तों प्यून भर्ती परीक्षा का जो योग्यता है वह 8वीं पास है, जिसके हिसाब से यहाँ पर क्वेश्चन काफी इजी पूछे गए थे, जिससे सभी कैंडिडेट का जो पेपर है काफी अच्छा गया होगा। प्यून भर्ती परीक्षा का क्वेश्चन काफी इजी आने की वजह से यहाँ पर कटऑफ आपको हाई देखने को मिल सकती है। दोस्तों कटऑफ कितना जा सकता है इस बारे में हम जो है इस वीडियो के लास्ट में बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जो प्यून भर्ती परीक्षा हुआ था उसमें माइनस मार्किंग यानी नेगेटिव मार्किंग थी या नहीं थी। दोस्तों यहाँ पर आप क्वेश्चन पेपर पर देख सकते हैं, इसमें नेगेटिव मार्किंग के बारे में कहीं भी मेंशन नहीं हुआ है। तो सभी छात्र यहाँ पर काफी परेशान थे कि नेगेटिव मार्किंग है या नहीं है। और दोस्तों बहुत सारे छात्र यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग नहीं है ऐसा समझकर उन्होंने सभी क्वेश्चन पर जो है टिक लगा दिया है, यानी सभी क्वेश्चन को हल कर लिया है। दोस्तों आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं कि इस जो है प्यून भर्ती परीक्षा में नेगेटिव मार्किंग था या नहीं था। इसके लिए सबसे पहले हमें जो है CGPSC की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन करनी होगी। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर एडवर्टीजमेंट का एक सेक्शन बना हुआ है, यहाँ पर हमें क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक करेंगे CGPSC का एडवर्टीजमेंट का सेक्शन ओपन हो जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं चौथे नंबर पर एडवर्टीजमेंट फॉर प्यून भर्ती परीक्षा के लिए यहाँ पर दिया गया है, इसको आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे हमारे सामने प्यून भर्ती परीक्षा का पूरा एडवर्टीजमेंट डाउनलोड होकर ओपन हो जाता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग यहाँ पर प्यून भर्ती परीक्षा जो है आज यानी 25/9/2022 को आयोजित किया गया है। इसमें दोस्तों देख सकते हैं पोस्ट के बारे में डिटेल बताया गया है। करीब यहाँ पर जो 80 पोस्ट है, लेकिन दोस्तों बाद में जो पोस्ट बढ़ के यहाँ पर लगभग 91 पोस्ट हो गए थे। तो दोस्तों 91 पोस्ट के लिए काफ़ी अधिक मात्रा में यहाँ पर कैंडिडेट ने एग्जाम दिया है, इसलिए यहाँ पर कटऑफ काफ़ी हाई जाने की उम्मीद जताई जा रही है। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं छत्तीसगढ़ पीएससी प्यून भर्ती परीक्षा यहाँ पर दो चरणों में होने वाली है। प्रथम चरण की परीक्षा वह आज संपन्न हो गई, जिसमें लगभग 150 नंबर का जो पेपर था, जिसमें 150 क्वेश्चन आए हुए थे। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो सेकंड पेपर है वह शुद्ध लेखन का होगा, जो यहाँ पर 50 नंबर का होगा। और जैसे शुद्ध लेखन यानी इमला का जो पेपर होगा, दोनों के नंबर को मिलाकर आपका जो है मेरिट लिस्ट तैयार होगा और दोस्तों उसी के बेसिस पर सिलेक्शन लिस्ट जारी होगी। चलिए अब बात कर लेते हैं कि आज का जो 150 नंबर का पेपर आया हुआ है उसमें नेगेटिव मार्किंग यानी माइनस मार्किंग था या नहीं।
इसके लिए सिंपली इस पेज में थोड़ा सा नीचे आएंगे, यहाँ पर छठवें नंबर पर देख सकते हैं प्रथम चरण भाग 1 प्रश्न पत्र में ऋणात्मक मूल्यांकन का प्रावधान होगा। यानी कि दोस्तों जो आपका आज एग्जाम था उसमें यहाँ पर माइनस मार्किंग की बात कही जा रही है। इसके साथ ही कितना माइनस मार्किंग है नीचे बताया गया है। प्रत्येक गलत उत्तर के लिए सही उत्तर हेतु निर्धारित अंक का 1/3 अंक काट लिए जाएंगे। यानी कि दोस्तों यहाँ पर 1/3 यहाँ पर माइनस मार्किंग है। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर साफ बताया जा रहा है कि आपको जो प्यून भर्ती परीक्षा का 150 नंबर का आज पेपर हुआ है उसमें यहाँ पर माइनस मार्किंग 1/3 बताया जा रहा है। लेकिन दोस्तों क्वेश्चन पेपर पर कहीं भी माइनस मार्किंग के बारे में बात नहीं की गई थी, इसलिए छात्र माइनस मार्किंग नहीं है करके सभी का उत्तर यहाँ पर लगाकर आगे होंगे। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर माइनस मार्किंग कैसे अप्लाई होगा उस बारे में यहाँ पर एग्जाम्पल लेकर अच्छे से बताया गया है। आप चाहें तो नोटिफिकेशन डाउनलोड करके इसे अच्छे से देख सकते हैं। अब चलिए बात कर लेते हैं कि प्यून भर्ती परीक्षा का आपका जो है कट ऑफ लिस्ट कितना जाने वाला है। दोस्तों आप सभी को पता ही है कि प्यून भर्ती परीक्षा का क्वेश्चन काफ़ी अच्छा आया था, काफ़ी इजी आया था। दोस्तों आप सभी को पता ही है कि हाई क्वालिफिकेशन वाले कैंडिडेट भी इसमें अप्लाई किए हैं, इसलिए जो प्यून भर्ती परीक्षा का कट ऑफ हाई जाने वाला है। दोस्तों नंबर की बात करें तो जिन कैंडिडेट का 135 से 140 से ऊपर आएगा उन्हीं कैंडिडेट का यहाँ पर जो सिलेक्शन होगा, उससे कम वाले कैंडिडेट के यहाँ पर सिलेक्शन नहीं होने वाला है। I hope दोस्तों इस वीडियो में बताया गया इन्फॉर्मेशन आपको समझ में आ गया होगा। अगर कोई और डाउट हो तो नीचे हमें कमेंट कर सकते हैं। साथ ही ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल से जुड़ें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।